रानो चिड़िया की शादी कुछ ही दिन पहले हुई थी। उसका पति और कालू कौवा काम करने विदेश चले गए थे। अब घर में थी रानो चिड़िया की सास और वो। पहले पहल तो रानो चिड़िया की सास उसका बहुत प्यार करती थी, मगर अब उसकी सास रानो चिड़िया से खिंची खिंची रहने लगी थी। उसका कारण थी गोरी कौवी, क्योंकि गोरी कौवी हर समय रानो चिड़िया की सास के कान जो भरती रहती थी। कमली, मैंने अभी अभी देखा तुम्हारी बहू बेरी के पेड़ पर बैठी मीठा फल खा रही थी। क्या तुम्हारे लिए नहीं लेकर गई वो मीठा फल? नहीं, मेरे लिए तो वो केवल चंद दाने चनों के ही लेकर गई थी। कमली, छोटा मुंह और बड़ी बात बन जाती है। मुझे तो ऐसा लगता है तुम्हारी बहू किसी भूखे परिवार से है। मैंने तो कभी किसी बहू बेटी को ऐसे रास्ते में बैठकर नहीं खाते देखा। मैं अभी जाकर पूछती हूँ, थोड़ा सा गुस्सा दिखाकर पूछना, फिर मानेगी वो। मैं अभी जाती हूँ। फिर कमली चिड़िया अपने घर चली जाती है। बहू, कहाँ हो? मेरे पास आओ। जी माँ जी, क्या बात है? मैं रसोई में थी। क्या आज तुमने मीठा फल भी खाया है? हाँ माँ, मैं झूठ नहीं बोलूँगी। मुझे एक मीठा फल मिला था रास्ते में। भूख बहुत सता रही थी, इसलिए मैंने वो फल खा लिया। तो रहने देती, मेरे लिए सूखे चने लाने की क्या जरूरत थी? खुद फल खाती हो और मुझे दाने। आ लेने दो मेरे बेटे को, मैं सब बताऊंगी। सासू माँ, आपको किसने बताया कि मैंने मीठा फल खाया है? गोरी भी उनके घर आ जाती है। मैंने बताया, और किसने बताया? मैंने खुद अपनी इन आंखों से देखा है तुम्हें मीठा फल खाते हुए। तो मैं कौन सा मुकर रही हूँ, और तुम कौन होती हो हमारे घर के मामलात में दखल देने वाली? बहू, अपनी जबान बंद रखो, ये मेरी पड़ोसन है, और खबरदार अगर फिर मेरी पड़ोसन से ऐसे बात की। माँ जी, मुझे तो ये कोई शैतान कौवी लगती है जो दूसरों के घर में फसाद डालती है। कमली, छोटा मुंह और बड़ी बात बन जाती है। मुझे तो तुम्हारी बहू बहुत होशियार लगती है। मेरी मानो तो इसे आज ही अलहदा कर दो, वरना ये मीठे फल के साथ साथ तुम्हें भी खा जाएगी। छोटा मुंह और बड़ी बात नहीं, काला मुंह और काली बात। ऐसे कहो तुम, यहाँ से भाग जाओ। मैं जानूं और मेरी सास, मैं अभी अपने पति को चिट्ठी लिखती हूँ कि तुम्हारा कुछ करे। फिर गोरी कौवी बड़बड़ाती हुई वहाँ से चली जाती है। अब तो छोटी चिड़िया दुश्मनी ले ली तुमने गोरी से। जूते मार मार कर अगर तुम्हें मैंने उस घर से ना निकलवाया तो मेरा नाम भी गोरी नहीं। सासू माँ, अब गुस्सा जाने भी दें, मैं आज आपके लिए मीठा फल ले आऊँगी। मगर रानो चिड़िया की सास चुप रहती है और रानो चिड़िया भोजन लेने घर से चली जाती है। गोरी कौवी भी पूरा प्लान बनाकर रास्ते में बैठी हुई थी। वो रानो चिड़िया को रोक लेती है। सॉरी, अगर तुम्हें मेरी कोई बात बुरी लगी है तो मैं सॉरी करती हूँ तुमसे। मकार गोरी कौवी उस चिड़िया से ऐसे कहती है, अगर आपको अपनी गलती का एहसास हो गया है तो कोई बात नहीं। आज से तुम मेरी सहेली हो। अच्छा, मैंने तुमसे कहना था कि कबूतर कल से बीमार है, जाओ और उसे देख आओ। अगर मर गया तो कहेगा कि तुम उसे देखने ही नहीं आई। अच्छा, मुझे तो नहीं पता था। मैं अभी कबूतर भैया को देख कर आती हूँ। फिर रानो चिड़िया कबूतर की तरफ चली जाती है। छोटी चिड़िया, अब देखती जाओ मैं कैसे तुम्हें रुलाती हूँ। फिर गोरी कौवी भी चिड़िया के पीछे पीछे जाती है और छुपकर चिड़िया और कबूतर की तस्वीर बना लेती है।
मैं अब ठीक हूँ, मेरे पंख में थोड़ा सा दर्द था, अब ठीक है।
मुझे तो गोरी कौवी ने बताया था।
आप उस दुष्ट कौवी से थोड़ा दूर ही रहना, वो मिलने मिलाने वाली नहीं है।
अब मैं जल्दी से जाकर ये तस्वीरें इस चिड़िया की सास को दिखाती हूँ। ये तो मेरी बहू है, ये कबूतर के घर में क्या कर रही है? छोटा मुंह और बड़ी बात है कमली, तुम्हारी बहू तो हर रोज कबूतर से मिलने जाती है, उसका किरदार ठीक नहीं है। जवान बहू को क्या जरूरत है किसी के घर जाने की, और उसका तो पति भी विदेश में है। मैं आज ही अपने बेटे को चिट्ठी लिखती हूँ और भेजती हूँ ये तस्वीरें भी। अब लगाना तीर ठीक निशाने पर। क्या कहा गोरी? कुछ नहीं, मेरा नाम ना लेना अब उस बदजबान के सामने, फिर मुझसे लड़ाई शुरू कर देगी। ऐसा कहते हुए गोरी कौवी वहाँ से चली जाती है। मुझे आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा कबूतर भैया, आप भी किसी दिन हमारे घर आना, मैं आपको चाय के साथ समोसे खिलाऊंगी।
हाँ चिड़िया बहन, मैं जरूर आऊँगा।
फिर चिड़िया वहाँ से चली जाती है। शाम को जब रानो चिड़िया घर लौटती है तो उसकी सास बेसब्री से उसका इंतजार कर रही थी।
कहाँ गई थी तुम आज?
सासू माँ, अभी तक गुस्से में हैं आप तो। मैं आपके लिए मीठा फल लेने थोड़ी दूर चली गई थी।
मीठा फल लेने या कबूतर यार से मिलने?
ये सुनकर कमली की बहू रानो चिड़िया के तो पाँव तले से जमीन निकल जाती है। माँ जी, मार लें, बुरा भला कह लें, परंतु मेरे चरित्र पर शक न करें। मैं इज्जत वाली माँ की बेटी हूँ।
ये फैसला तो मेरा बेटा आकर करेगा, मेरे पास सबूत है, इतनी भी सीधी ना समझो मुझे।
फिर दूसरे दिन रानो चिड़िया की सास अपने बेटे को चिट्ठी लिखती है और साथ में वो तस्वीरें भी भेजती है।
मेरे बेटे जल्दी आ जाओ, हमारी इज्जत बहू ने सड़कों पर बिखेर दी है। ये तस्वीर गोरी ने दी है मुझे। तुम्हारी पत्नी रोज कबूतर से मिलने जाती है। रानो ऐसी नहीं हो सकती, माँ को जरूर कोई शक हुआ होगा। मैं कल ही वापस जाकर देखता हूँ।
हेलो हेलो कालू, कल रानो का पति आ रहा है, तुम भी उसके साथ आओ। तुम्हारी माँ की चिट्ठी आई है गांव से, वो बहुत बीमार है।
क्या? क्या माँ बीमार है? मैं कल ही आ जाता हूँ।
मैं भी तुम्हारे साथ ही जाऊंगी, मैंने शादी की है तुमसे, कोई भाग कर नहीं आई जो तुमने मुझे छुपा कर रखा हुआ है।
पिंकी, मेरी पत्नी ना तो मुझे छोड़ेगी और ना ही तुम्हें, वो हम दोनों को मार देगी।
जो होगा देखा जाएगा। कबूतर भैया, माँ ने मुझ पर शक किया और मुझे पूरा विश्वास है ये सब उस गोरी की बच्ची की वजह से हुआ है। उसी ने माँ को कोई उल्टी सीधी बातें सिखाई होंगी।
सच सच ही होता है, आपके पति मेरे अच्छे दोस्त हैं। चिड़िया बहन, आप चिंता ना करें, जब वो आएंगे तो सबके सामने सच आ जाएगा।
एक दिन गुजर जाता है और कालू कौवा और रानो चिड़िया का पति हवाई जहाज में बैठते हैं, मगर कालू के साथ पिंकी भी थी, क्योंकि कालू ने गोरी से चोरी चोरी विदेश में दूसरी शादी कर ली थी।
अब तो आ जाना चाहिए था कालू जी को, कहाँ रह गया, अभी तक आया नहीं।
गोरी घर के सामने बैठकर ऐसे सोच रही थी जब ऑटो आकर रुकता है और उसमें से कालू और पिंकी उतरते हैं।
कालू, ये कौन है?
मैं ही बता देती हूँ, मैं पिंकी हूँ, ज़्यादा लड़ने की कोशिश न करना। मैं भी बहुत लड़ाई वाली हूँ। मैं पत्नी हूँ कालू जी की और तुम्हारी सौतन हूँ। कालू, ये क्या किया तुमने? तुमने दूसरी शादी कर ली और मुझे बताया ही नहीं।
गोरी रोते हुए ऐसा कहती है।
अगर बताता तो तुमने कौन सा मुझे दूसरी शादी करने देनी थी।
गोरी कर भी क्या सकती थी सवाए रोने के।
बहुत बुरा किया कालू तुमने, दूसरी शादी करके बहुत बुरा किया। शायद मुझे ये मेरे ही करतूतों की सजा मिली है।
गोरी रोते हुए चिड़िया के घर सच बताने जाती है।
माँ जी, सब ठीक है, मगर ऐसा भी तो हो सकता है कि ये आपका वहम हो।
मुझे आपकी कसम, मैं ऐसी नहीं हूँ। बात चल ही रही थी कि गोरी कौवी वहाँ आकर सब सच बता देती है।
चिड़िया, मुझे पहले ही सजा मिल चुकी है, मुझे माफ कर दो। मेरे पति ने दूसरी शादी कर ली है।
अगर ऐसे दूसरों की ज़िंदगी बर्बाद करोगी तो तुम्हारे साथ ऐसा तो होगा ही। फिर रानो चिड़िया की सास की आंखें खुल जाती हैं और वो अपनी बहू के साथ प्यार से रहती है और गोरी कौवी रोती रहती है। मौका देखकर गोरी कौवी जल्दी जल्दी से बुलबुल का अंडा तोड़कर पी रही थी। जब बुलबुल वहाँ आ जाती है।
गंदी कौवी, अब मुझे पता चला मेरे अंडे कौन पीता है। मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। ना ना, नहीं नहीं, मैं तो आज ही आई थी इस दिशा में।
ऐसा कहते हुए गोरी कौवी वहाँ से भाग जाती है। बुलबुल भी रोती हुई दूसरे पक्षियों के पास जाती है। बुलबुल सब पक्षियों को इकट्ठे कर लेती है।
आज उसने मेरा अंडा पिया है और कल वो आप सबके पी लेगी। अगर उस कौवी का कुछ ना किया तो वो हमारे जंगल में किसी को भी नहीं छोड़ेगी। वो हमारे मासूम अंडों को ऐसे ही पीती रहेगी। ऐसा नहीं चलेगा, हम ऐसा नहीं होने देंगे।
हम सब मिलकर उस दुष्ट कौवी और कौवे को अपने जंगल से निकाल देंगे।
तो फिर सब चलो, सब चलो, जाकर अभी उन्हें इस जंगल से निकाल देते हैं। कालू जी, बहुत बुरा हुआ, बहुत बुरा हुआ। कुछ बताओ भी, क्या काए काए लगा रखी है? मैं उस मोटी बुलबुल का अंडा पी रही थी कि वो मोटो ऊपर से आ गई और उसने मुझे अंडा पीते हुए देख लिया है। वो मोटो हमसे बहुत डरती है, वो कुछ नहीं करेगी।
वो तो डरती है हमसे, परंतु वो सब पक्षियों को इकट्ठा कर रही है। अगर सब पक्षी इकट्ठे हो गए तो वो हमें मार देंगे। खोलो दरवाजा खोलो दुष्ट कौवे और कौवी, अगर दरवाजा ना खोला तो हम सब दोस्त मिलकर दरवाजा तोड़ देंगे। वो आगे, वो आगे कालू जी, अब मुझे बचा लो उनसे, वो सब मुझे मार देंगे।
फिर कालू डरते डरते दरवाजा खोलता है। सब पक्षी कालू के घर में आ जाते हैं। नहीं, कोई मारेगा नहीं इन्हें, मुझे बात करने दो। गोरी, तुम्हारे भी तो अंडे होते हैं, तुम तो अच्छे से जानती हो कि अंडों से कितना प्यार होता है हम पक्षियों को। इन अंडों में हमारे आने वाले बच्चे होते हैं और तुमने बुलबुल का अंडा ही पी लिया।
मुझे बहुत भूख लगी थी, मैं खुद को रोक नहीं पाई।
खुद को रोक नहीं पाई? अगर इतनी ही भूख थी तो कहीं से दाना ढूंढ लेती। तुमने मेरा अंडा केवल स्वाद के लिए पिया है, मैं नहीं छोड़ूंगी तुम्हें।
अगर जिंदा रहना चाहते हो तो अभी के अभी इस जंगल से निकल जाओ। अगर यहाँ से ना गए तो हम अभी के अभी तुम दोनों को मार देंगे। हम चले जाते हैं, हम अभी चले जाते हैं, हम फिर लौट कर कभी इस जंगल में नहीं आएंगे।
बस एक बार, बस एक बार हमें माफ कर दें, हम अभी चले जाते हैं। दोस्तों, इन्हें एक मौका देना चाहिए। इन्हें मारने से बेहतर है कि ये दोनों बदमाश कौवे यहाँ से चले जाएं। फिर कौवा और कौवी वहाँ से चले जाते हैं और बाकी सब पक्षी भी अपने अपने घर चले जाते हैं। कौवा और कौवी उड़ते उड़ते दूर निकल जाते हैं और फिर एक पेड़ पर बैठ जाते हैं।
अब कहाँ जाएं, कहाँ रहेंगे हम? इस जंगल में मेरे एक मामा जी रहते हैं, हम वहाँ चले जाते हैं। मेरे मामा जी हमें अपने घर में रख लेंगे।
तो फिर देर किस बात की, कालू जी जल्दी चलो अपने मामा जी की तरफ। फिर गोरी और कालू वहाँ से चले जाते हैं। जंगल में रात भी हो जाती है। कालू अपने मामा जी के घर के दरवाजे पर दस्तक देता है। मामा जी दरवाजा खोलते हैं।
कालू, इस समय सब ठीक तो है ना? मामा जी, पक्षियों ने हमें जंगल से निकाल दिया है। क्यों? वो क्यों कालू?
मामा जी, मैं पकड़ी गई थी। मैं बुलबुल का अंडा पीते हुए पकड़ी गई थी। वो सब तो हमें मारने ही वाले थे और फिर उन्होंने हमें छोड़ दिया और हमें अपने जंगल से निकाल दिया।
अंदर आ जाओ, अंदर आ जाओ।
फिर कालू का मामा उन्हें अपने घर के अंदर ले जाता है।
मामा जी, मेरे तो पेट में भूख से चूहे दौड़ रहे हैं, क्या घर में कुछ खाने को नहीं है?
मैं तो खुद कल से भूखा हूँ, मेरे पास क्या है? मैं तो खुद दूसरे पक्षियों का भोजन चुरा चुरा कर खाता हूँ। मामा जी, आप चिंता ना करें, अब हम आगे हैं, कल से हम आपके लिए भी भोजन ले आया करेंगे।
फिर वो सब सो जाते हैं। सुबह हो जाती है।
मामा जी, हम भोजन ढूंढ कर लाते हैं, क्या खाना पसंद करेंगे आप?
जो भी मिल जाए, अगर हो सके तो कोई मीठा फल ले आना। कई दिन बीत गए हैं, मैंने कोई मीठा फल नहीं खाया। आप इंतजार करें, हम आपके लिए फल लेकर आते हैं।
फिर वो दोनों पति पत्नी अपने मामा के घर से निकलते हैं।
चिड़िया, मुझे पता चला है वो दोनों बुरे कौवे अपने मामा जी के पास चले गए हैं।
जहाँ भी जाएं, हमारी तो जान छूटी उन दुष्ट कौवों से। हम तो फिर कभी उन्हें अपने जंगल में लौट कर नहीं आने देंगे। समय गुजरता गया और फिर एक दिन कौवी दो अंडे देती है। आज गोरी कौवी बहुत खुश थी। अब तो उन्होंने अपने मामा जी के घर के पास ही एक छोटा सा घोंसला भी बना लिया था।
कालू जी, मेरे अंडे बहुत सुंदर हैं। अब इन अंडों से छोटे-छोटे बच्चे निकलेंगे। मेरे बच्चे कितने सुंदर होंगे।
अब भोजन मैं ले आया करूँगा और तुम हमारे अंडों की रक्षा करना। आज से तुम्हारा घोंसले से बाहर निकलना बंद हुआ।
फिर कालू कौवा भोजन लेने चला जाता है। अब कालू कौवा बहुत बदल चुका था। उसने चोरियां भी छोड़ दी थीं। वो मेहनत से दाना ढूंढता और पहले कुछ दाना अपने मामा जी को देता और कुछ दाना अपने घोंसले में ले जाता। कुछ दिन गुजर जाते हैं। एक दिन कालू भोजन को गया हुआ था, जबकि गोरी कौवी अपने अंडों के ऊपर बैठी हुई थी।
बहुत प्यास लगी हुई है, क्यों ना मैं नदी से थोड़ा सा पानी पी आऊं, कहीं मेरे अंडों को कोई नुकसान ना पहुंचा दे। मैं ऐसा करती हूँ, अपने मामा जी को अंडों के पास बैठा देती हूँ।
फिर गोरी कौवी कालू के मामा जी के पास जाती है।
मामा जी, मैं नदी से पानी पीने जा रही हूँ, आप थोड़ी देर मेरे घोंसले में तो आकर बैठ जाएं और मेरे अंडों का ध्यान रखना।
जाओ जाओ, मैं अभी तुम्हारे घोंसले में चला जाता हूँ।
फिर गोरी कौवी नदी पर पानी पीने और कालू का मामा गोरी के अंडों के पास चला जाता है।
कालू का मामा गौर से अंडों को देखे जा रहा था।
बहुत बूढ़ा हो गया हूँ, अगर मैं इन दोनों अंडों को पी लूं तो कुछ जवानी लौट कर आ सकती है मेरी। हम कौवे तो ऐसे ही होते हैं, कौन अपना कौन बेगाना।
फिर कालू का मामा खुद को रोक ही नहीं पाता और गोरी के दोनों अंडे पीकर मजे से सो जाता है। जब थोड़ी देर बाद गोरी कौवी नदी से लौट कर आती है तो वो अपने अंडे टूटे हुए देखकर रोने लग जाती है।
मेरे अंडे, मेरे अंडे किसने पी लिए मामा जी? मेरे अंडे आपने ही पी लिए हैं।
मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ, तुम्हारे अंडे पीने से अब मैं कुछ बेहतर महसूस कर रहा हूँ। क्या हर्ज है, तुम दोबारा अंडे दे देना।
ऐसा कहते हुए कालू का मामा जी वहाँ से चला जाता है। कालू भी घर आ जाता है। गोरी उसे सारी बात बताती है।
मेरे मामा जी इतने जालिम हो सकते हैं, ये तो मैंने कभी ना सोचा था।
एक मामा अपने ही भांजे के अंडे पी जाता है। ये बात जंगल में आग की तरह फैल जाती है। बुलबुल और चिड़िया तक भी ये बात पहुंच जाती है। वो दोनों कौवों के पास आती हैं।
अब पता चला गोरी, दुख हुआ ना? मुझे भी ऐसे ही दुख हुआ था जब तुमने मेरा अंडा पिया था।
अब हम यहाँ से कहाँ जाएं? यहाँ मेरा मन घबरा रहा है। कोई मामा भी ऐसा कर सकता है अपने भांजे के साथ?
गोरी, मैं जानती हूँ अब तुम मेरे दुख को समझ सकती हो। मैं तुम्हें माफ करती हूँ। आप वापस अपने घर आ जाएं, क्योंकि यहाँ आप सुरक्षित नहीं हो।
ऐसे बुलबुल बड़ा दिल करते हुए कौवी को माफ कर देती है। फिर कौवा और कौवी अपने घर वापस चले जाते हैं। अब गोरी कौवी बदल चुकी थी। वो एक अच्छी और सच्ची कौवी बन गई थी।